विदेशों में खाद्य तेलों में आई गिरावट के चलते घरेलू तेल तिलहन बाजार में sarson तेल तिलहन, सोयाबीन तेल, सीपीओ, बिनोला और पामोलिन तेल कीमतों में गिरावट देखने को मिली है। दूसरी ओर डी ऑयल्ड केक यानी डीओसी की साधारण मांग होने के कारण मूंगफली तेल तिलहन और सोयाबीन तिलहन के भाव में बाजारों में बहुत ज्यादा मूवमेंट फिलहाल दिखाई नहीं दिया है। वहीं मलेशियाई एक्सचेंज और शिकागो एक्सचेंज में आधे आधे फीसद की गिरावट दर्ज की गई है। आपको बता दें कि मिली जानकारी के मुताबिक पामोलिन के आगे जो सौदे हुए हैं वो सोयाबीन के मौजूदा भाव से भी 10 से 15 रुपए किलो सस्ते हैं। इसे देखकर मौजूदा समय में खरीदार कारोबार से पीछे हट रहे हैं। त्योहारी मांग फिलहाल थमती नजर आ रही है। पामोलिन के भाव के टूटने से लगभग सभी तेल तिलहन कीमतों पर दबाव बन गया है और सोयाबीन तेल के भाव भी डगमगा उठे हैं, जबकि डीओसी की साधारण मांग निकलने से फिलहाल के लिए सोयाबीन तिलहन और मूंगफली तेल तिलहन के भाव में कोई बहुत ज्यादा परिवर्तन देखने को नहीं मिला है। वहीं माना यह जा रहा है कि आगे पामोलिन का आयात बढ़ेगा और अगले तीन चार दिनों में देश में पामोलिन की सप्लाई बढ़ने की संभावना है। Bureau report, market times TV.